संदेश नहीं मैं यहां स्वर्ग का लाया इस भूतल को ही स्वर्ग बनाने आया नमस्कार दोस्तों मैटली शरन गुप्त जो राष्ट कभी के नाम से जाने जाते हैं उनकी प्रसिद कृती राष्ट्रिय भावनाओं से ओत प्रोत कृती भारत भारती पर आज का सत्र केंद्रित है आधारित है तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र क्योंकि बहत्पूर्ण कृती है और इसकी बारीकियों को इसके वर्ण विशय को अच्छी तरह से समझने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है हालांकि खड़ी बोली में रचित बहुती सरल भाषा में रचित कृती है लेकिन वर्ण विशय के बहुत सारे आयाम हैं बहुत सारी दिशाएं हैं जिने समझना हमारे लिए आवश्यक है ताकि हम परिक्षा में आने वाले हर प्रश्ण का सही उत्र दे सकें तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र सबसे पहले मैतली शरण गुप्त के दोस्तों जीवन परिचाय और कृती परिचाय पर बात हम अपने साकेत के सत्र में कर चुके हैं इसलिए यहां उसे दोराएंगे नहीं ये सत्र पूरी तरह से केवल और केवल भारत भारती पर केंद्रित रहेगा तो शुरू करते हैं भार ख्याती सबसे अधिक प्रसिद्धी अगर किसी कृती को मिली तो वो है भारत भारती यानि मैतली शरण गुप्त की सरवाधिक प्रसिद्ध कृती है भारत भारती समवत 1968 यानि सन 1911 में राम नवनी के दिन कवी ने इसका स्रजन प्रारंब किया और समवत 1989 यानि एक वर्ष बाद 1912 को जन माश्टमी के दिन पूरा हुआ यानि इस कृती की रचना शुरू की गई राम नवनी के दिन 1911 में और ये काव्य पूर्ण हुआ 1912 में जन माश्टमी के दिन सारुप्रथम समवत 1969 यानि 1912 में इसका प्रकाशन हुआ और अब तक लगभग 20 से भी अधिक संस प्रिये कृती है आगे चलते हैं स्वतंत्रता सबसे महतुपूर्ण बात जो इस कृती के विशय में हमें जाननी चाहिए कि क्योंकि ये 1912 में प्रकाशित हुई और 1912 का वर्ष आप सभी एक बार याद कर लें स्वतंत्रता संगर्ष के अपनी दिशाएं तलाशने का पटल पर बहुत बिखराव था समाज में बहुत बिखराव था धर्म में ऐसी स्थिती को देखकर कवी न केवल पश्चाताप करते हैं दुख व्यक्त करते हैं अवसाद अभी व्यक्त करते हैं बलकि साथ ही उसके उस अवसाद के बीच से उस एक रास्ता ऐसा तलाश करते ह जो भारत की पुराने गौरव को प्राप्त करने में सहायक हो सकता है तो यही कारण है इसकी इस विशेवस्तु के कारण ही स्वतंतरता आंदोलन के दौरान उत्तर भारत में राष्ट्रियता के प्रचार और प्रसार की दृष्टी से ये कृती बहुत महतुपून हुई यानि की उत्तर भारत में राष्ट्रिय चेतना का प्रचार करने में इस कृती ने बहुतुपून भूमी का निभाई गुप्त जी के प्रिये हरी गीती का चंद में रचित काव्यकृती है ध्यान देंगे प्रशन पूछा जा सकता है कि गुप्त जी का प्रिये चंद कौन सा है त उत्तर होना चाहिए हरी गीति का चंद अब दूसरी महतुपून बात इस कृती के विशह में जो जाननी चाहिए ये कृती तीन खंडों में विभाजित है और इसके ये तीन खंड है अतीत खंड, वरत्मान खंड और भविश्यत खंड अब बात करते हैं कि इन खंडों की पड़ाई रख्की होना उनका कला कोशल उनका सभ्यता संस्कृति किस तरह से विश्व के अन्य देशों की तुल नामे हमाधिक सभ्यत या हमारी संस्कृति अधिक विक्सित और वयज्यानिक धरातल पर आधारित थी इसकी चर्चा की गई है, साहित्य के कितने कितने रूप और किस किस रूप में साहित्य लिखा गया और साहित्य का उद्देश क्या था, इसकी चर्चा की गई है, हमारी दार्शनिक मान्यताओं का आधार यहां स्वष्ट किया गया है, इस्त्री और पुरुशों के व्यक्तित वो उस समय कैसे थे इसके विशय में भी बताया गया है यानि ये सारा का सारा वर्णे विशय किस से संबंधित है अतीत खंड से संबंधित है अतीत खंड जबके वो भारत के गौरव शाली अतीत का समरण करते हैं वर्तमान खंड जो दूसरा खंड है उसमें भारत की साहित्य स हैं, उनका वर्णन किया है, और सम्मान पूर्वक कवि के द्वारा, लेकिन जबलग वर्तमान को देखते हैं भारत की, यह भारत वही भूमी है, जहां रिशियोंने एक उननत सभ्यता की शुरुआत की थी उन्नत सभ्यता का आगाज किया था और उसी भारत की जब पतित स्थिती देखते हैं अधोननत स्थिती देखते हैं अवनत स्थिती देखते हैं तो कवी कहर दै दुख से पीड़ी थोड़ता है और वो देखते हैं कि जो साहित्य पहले आदर्श से युक्त था वो साहित अब उस आदर्श को छोड़ चुका है संगीत धर्म दर्शन सब में अवनती के चिन स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं और जो समाज के संपन वर्ग के लोग हैं यानि जो रईस हैं वे समाज की तरफ देश की तरफ उनका जो दाइत्व है उससे विमक हो गए हैं और भोग लिपसा में ही लीन है यानि विलास्ता में लीन है देश की प्रगती की और प्रजा के कल्यान की और उनका ध्यान है ही नहीं जो तीर्थ और मंदिर आस्था के केंद्र हुआ करते थे उनमें अनाचार व्याप्त हो गया है समाज पतन की और अग्रसर है क्योंकि वर्ण ब्राम्मन क्षत्रिय वैश और शूद्र अपने गरिमामय कर्तवियों को भुला चुके हैं और यही कारण है कि समाज विखराव के कगार पर खड़ा है इस्त्रियां जहां जिस देश में ये कहा जाता था कि यत्र नारियस्त पूजयन्ते रमंते तत्र देवता जहां इस्त्री की पूजा होती है वहां देवता निवास करते हैं उसी देश में उसी भूमी पर गुप्तजी ध्यान दिलाते हैं आकरशित करते हैं कवी कि एस्त्रियों की बहुत ही बुरी इस्थिती है treatment क्योंकि उनहें केवल और केवल भोग बिलास और संतान उत्पत्ती का माध्यम बना दिया गया है उनके गरिमा में व्यक्तित्व को भूला दिया गया है अब बात आती है तीसरे खंड की भविश्यत खंड इसमें देश की उन्नती की मंगल कामना करते हैं और भारतियों को उद्बोधन देते हैं सांकेतिक उद्बोधन तो दोस्तों इस पूरी की पूरी कृति में यत्र तत्र हमें देखने को मिलता है लेकिन भविश्यत खंड में जब वे देश के भविश्य की बात करते हैं तो कवी ये सपश्ट करते हैं कि भले ही हमारा जो गौरवशाली अतीत था वो अब लुप्त हो गया है लेकिन यदि हम कुछ एक अपनी कमजोरियों पर अपनी उस अवनती के कारणों पर विचार करें तो हम निश्चही उनती का अपना पत प्रशस्त कर पाएंगे और इसी बात को ध्यान में रखते हुए कवी उनती की यानि देश की भारत की उनती की मंगल कामना करते हैं और भारत वासियों को जगाने का प्रयास करते हैं उनकी चेतना को जागरित करने का प्रयास करते हैं आगे चलें एक बहुत ही महतुपोर्ण बिंदु है दोस्तों जो मुझे किसी बहुत ही पुरानी जीन शीन सी पुस्तक में मिला उसमें ये कहा गया था कि कवी ने एक पूर पूर्व के देश यानि भारत के विशह में जो गौरव पूर्ण वचन उन्होंने इस तुकबंदी में कहे हैं, इसी को विस्तृत रूप में काव्य के रूप में अभिव्यक्त करें, तो समाज के लिए एक मार्ग दर्शक काव्य प्रस्तुत हो सकेगा. तो उनकी इसी आगरह पर उनकी इसी प्रेणा से कवी ने इस कावी की रचना की ऐसा कुछ विद्वानों का मानना है. अब बात आती है कि भारत भारती और मैथलीशन गुप्त के भारत भारती को लेकर जो द्रश्टिकोन है, उसके विशह में कुछ एक विद्वान क्या कहते ह जिनके कथन अक्सर परिक्षाओं में पूछे जाते हैं. तो सबसे पहले बात आती है आचारे रामचंद्रशुक्ल के कथन की वे कहते हैं, गुप्त जी की और पहले पहल हिंदी प्रेमियों का सबसे अधिक ध्यान खीचने वाली उनकी भारत भारती निकली. यानि इस पश सराहा. इसमें मुसद्दस हाली, मुसद्दस हाली दोस्तों, उर्दू की एक रचना है जिसमें समाज वेव्याप्त बुराईयों और देश की विशमताओं पर उर्दू में विवरण प्रस्तुत किया गया है. तो शुकल जी कहते हैं कि मुसद्दस हाली की शैली में, जिस ये वो ग्रंत है दोस्तों, जिन्होंने अपने समय में न केवल पाठकों को रुलाया, जिस जिस व्यत्ती ने इस रचना को उर्दू की स्कृति को पढ़ा, वो अपने भारत की देश की स्थिती को देख कर रोया. तो जितनी पीडा, जितनी व्यता इसमें प्रस्तुत की ग गुप्त ने भारत भारति की रचना की, तो शुकली जी कहते हैं कि भाविश्य निरूपन का प्रयत्न नहीं है, यानि भारत भारती में अतीत का गौरवगान है, वर्तमान दुरवस्था का चित्रण है, लेकिन भाविश्य किस प्रकार का हो और किस मार्ग पर चल कर हो, इस इसमें न था, पर बीच-बीच में मारमिक तक्थियों का समावेश बहुत साफ और सीधी साधी भाशा में होने से यह स्वदेश की ममता से पूर्ण नवयोवकों को बहुत प्रिये हुई. इस पश्ट रूप से शूपल जी कहते हैं कि इस कावे में न तो कुछ विशिष्ट पदों का प्रियोग है, न इसमें बहुत अधिक रसात्मक चित्रन है, न इसमें वागवे चित्र है, यानि व्यंजनात्मक ता है, इसकी भाशा में प्रभाव उत्पन करने की क्षमता है, लेकिन फिर भी क्योंकि इस कृती के बीच बीच में कुछ ऐसे मारमिक स्थलों की योजना की गई है, जिन्होंने जो देश के नव्युवक्त थे, जो देश के प्रती भक्ती भावना से, देश भक्ती से परिपूर्ण नव्युवक्त थे, वे इसकी ओर बहुत आकर्शित ह और ऐसे देश भक्त नव्युवगों के बीच भारत भारती बहुत अधिक लोग प्ये हुई, ये बात शुकल जी भी स्विकार करते हैं, प्रस्तुत विशय को कावे का पूर्ण स्वरूप न दे सकने पर भी, इसने हिंदी कविता के लिए खड़ी बोली की उप्युक्तता अच्छी तरह से सिद्ध कर दी, शुकल जी कहते हैं कि यद्यपी जिस विशय को यहां कवी ने उठाया, उसे पूरी तरह से वे अभिव्यक्त नहीं कर सके, लेकिन फिर भी भारत भारती कृती इस दृष्टी से महतुपूर्ण है, कि इस कृती ने अपने प्रभाव से, अ दूसरा कथन है, आचारे हजारी प्रसाद दुवेदी का, वे लिखते हैं, भारत भारती में प्राचीन गौरव के प्रती कवी की आस्था व्यक्त हुई है, यानि शुकल जी तो इस बात को स्वीकार करते हैं कि अतीत का गौरव है, वर्तमान की दुरवस्था है, लेकिन भ इसने भारत भारती के कथे पर आरे समाज के आंदोलन का प्रभाव माना है, तो हजारी प्रसाद दुवेदी हमारा उत्तर होना चाहिए, तो उसमें आरे समाज के ततकालीन आंदोलन का प्रभाव है, फिर भी कवी ने भविशे के लिए आशा का संदेश दिया है, ध्यान द जिस तरह से हमारे शरीर के पोशन के लिए हमें भोजन की आवश्यक्ता होती है, उसी तरह से हमारी चेतना के उतकर्ष के लिए हमें मूल्यों की आवश्यक्ता होती है, आदर्शों की आवश्यक्ता होती है, सद विचारों की आवश्यक्ता होती है, तो हजारी प्रसाद उस समय जब भारत-भारती प्रकाशित हुई तो जो सिख्षित जणant समुदाय था, जिसकी चेतना को उननत होने के लिए सद्विचारों की आवश्यक्ता थी, वे इस भारत-भारती कृती से उन सद्विचारों को पृत्त कर सके, जिससे कि उनकी चेतना उननत हो जाये। यान फिर भी कोई बहुत बड़ा आदर्श इसकृती के द्वारा प्रतिष्ठित नहीं किया गया लेकिन जनचित को उसके प्राचीन गौरव की कहानी सुना कर सजग और साकांक्ष बनाया एक बहुत ही महतुपूर्ण बात यहां पर हजारी प्रसाद दुवेदी ने इस पश्ट क है वे कहते हैं कि भले ही किसी बड़े आदर्श की स्थापना भारत भारती ना कर सकी हो लेकिन इतना अवश्य किया कि ऐसे समय में जबकि देश आजादी के लिए संगर्ष रत था कोई दिशाय निर्धारित नहीं हो पा रही थी कि किस राह पर चलकर देश को आजाद कराया उस समय नकेवल सोई हुई भारत की आत्मा को जगाया, कैसे जगाया? भारत के प्राचीन गौरव की कहानी सुना कर जगाया और उनके हरदय में इस बात की आकंग्षा, इस बात की इच्छा उत्पन की कि हमें देश की आजादी के लिए मर मिटने के लिए भी तैयार होना च उस तक ने प्रशंस निये शक्ति का परिचे दिया यानि हजारी प्रसाद दुवेदी भी स्विकार करते हैं कि उत्तर भारत में राश्रिय भावनाओं के प्रचार और प्रसार में भारत भारती नामक गुप्त जी की कृती ने महतुपून भुमिका निभाई अब बात आती ह है डॉक्टर बच्चन सिंग क्या कहते हैं वे लिखते हैं कि हिंदी भाषा भाषी क्षेत्र में इतने व्यापक स्तर पर राश्रिय सांस्कृतिक चेतना जगाने का जो काम अकेले भारत भारती ने किया अन्य पुस्तकों ने मिलकर भी नहीं किया यानि एक स्वर से तीनों विद्वान ये स्विकार करते हैं कि राश्रिय चेतना को जगाने में भारत भारती नामकृती की महतवपून भूमिका रही यद्यपी शुकल जी थोड़ा कम स्विकार करते हैं लेकिन हजारी प्रसाद वेदी और डॉक्टर बच्चन सिंग तो खुले स्वर में इस बात को स्विकार करते हैं अब बात आती है भारत भारती के वर्णिय विशय की तो जैसा कि हमने अभी पढ़ा था दोस्तों कि भारत भारती तीन खंडों में विभाजित करती है तो सबसे पहले हम अतीत खंड पर बात करते हैं बहुत संक्षेप में हम उन बिंदूओं को लेंगे जो यहां उठाए गए हैं और उनके माध्यम से ही हम कुछ चुनी हुई काव्य पंक्तियों को भी समझेंगे भाषा बहुत सरल है आपको बिल्कुल भी समझने में परिशानी नहीं होगी तो सबसे पहली बात अतीत खंड के विशय में हमें जो जाननी चाहिए वो यह है कि अतीत खंड का प्रारंब मंगला चरण से हुआ है हमारी साहितिक परंपरा है दोस्तों के जब भी कोई रचनाकार कोई कृति लिखता था तो वो हमेशा मंगला चरण से यानि अपने ईश्वर की वंदना से उस कृति को प्रारंब करता था कुछ काव्य गुरु की वंदना स प्रारंब किये जाते, शबी के अपने अपने द्रष्टिकोन के भुषाब का उरति कृती का उरति क्षिवारंब मंगला चरंड से ही हुआ है, इस बात को दिहान में रखेंगे. मंगला चरण में अब किसकी वंदना की गई है क्योंकि काव्य कैसा है कृति कैसी है राश्ट्रिय भावनाओं से ओत प्रोत कृति है राश्ट्रिय भावनाय जगाने के उद्देशे से लिखी गई कृति है इसलिए मंगला चरण में किसी ईश्वर के किसी रूप की वंदना न अर्य जन जिसकी उतारे आरती यह भारतबंती की पहली फंक्ति है। तो आपको ध्यान होना चाहिए मानस भवन में आर्य जन जिसकी उतारे आरती यानि अपने हृदय के रूपी भवन में जो आर्य जन यानि आर्यों के जो वंशत जो भारतिये हैं वो जिसकी आरती उतारते हैं उस भारत माता की व्यवंदना करता हूँ ऐसी ये पहली पंक्ती ह भारत भारती रचना की और ये मंगला चरण का अंग है। मैं मुझे पूरी सफलता प्राप्थो ऐसी मंगल कामना करते हुए इस काविकृती को आगे बढ़ाते हैं। अब अतीत खंड में चिंतन के कवी ने कौन से बिंदू प्रस्तुत किये हैं उनकी बात करते हैं। संसार सबसे पहला बिंदू जो ये कहा गया है संसार में किसी का समय सदा एकसा नहीं रहता। इसका संदर्व क्या है? इसका संदर्व ये है कि कभी देखते हैं कि जो भारत कभी गौरव से भरपूर था जिसका अतीत गौरव शाली था वर्तमान में वो अत्यदिक शोचनी अवस्ता में पहुच गया है। तो इस बात की पुष्टी करने के लिए वे कहते हैं कि समय तो परिवर्तन शील है कभी किसी का भी समय एकसा नहीं रहता। यदि हम कभी उन्नत थे तो अब अवनत हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम अवनत ही रहेंगे बल्कि हम फिर से उन्नत होंगे क्यों कि समय कभी किसी का एकसा नहीं रहता। और संपत्ति, यानि खुशहाली और दुख का समय जो है, वो जिस तरह से जीवन में रात और दिन का समय आता है, प्रकृति में रात और दिन का समय आता है, उसी तरह से दुख का समय और दुख का समय बार-बार करम से आते जाते रहते हैं, क्योंकि समय कभी एक सा नहीं रहता दूसरा बिंदू है अवनती और अवनती प्रकृती का एक अखंड नियम है यानि कोई भी स्थिती हमेशा उंची नहीं रहती और किसी की भी स्थिती हमेशा निम्न नहीं रहती समय हमेशा परिवर्तित होता रहता है जैसे रात और दिन का क्रम है खुशाली और दुख का क्रम उसी तरह से उन्नती उतकर्ष और अपकर्ष का भी एक क्रम है और कभी लिखते हैं उन्नती तथा अवनती प्रकृती का नियम एक अखंड है कि इस प्रकृती में एक अखंडित नियम है वो कि जो उन्नत हुआ है वो अवनत होगा और जो अवनत हुआ है वो भी एक दिन फिर स वे कहते हैं कि जो सूर्य पूर्व दिशा से उदित होता है वही सूर्य पश्चिम दिशा में अस्त भी होता है तो ये प्रकृती में जब ये घटनाएं हो रही है तो इससे स्पष्ट है कि जीवन में भी परिवेश में भी इस प्रकार उन्नती और अवनती का क्रम चलता रहता है। हम उन्नती शील थे और इससे भी स्पष्ट हो जाता है संकेतित हो जाता है कि भविश में फिर हम उन्नती के शिखर पर होंगे। उत्थान ही जिसका नहीं उसका पतन ही क्या भला और कभी अंत में कहते हैं कि जिसका कभी उत्कर्श ही नहीं हुआ उसका पतन भला कैसे होगा क्योंकि गिरेगा वही जो उपर उठेगा और उपर वही उठेगा जो गिरने की पीडा झेलेगा वो एक शेर मुझे याद आ रहा है यहाँ पर गिरते हैं सैसावार ही मैदाने जंग में वो तिफल क्या गिरेगा जो घुटनों के बल चले इसका अर्थ है कि जो घुट सवारी करता है वो ही जंग के मैदान में जमीन पर भी गिरता है वो तिफल यानि घुटनों के बल चलने वाला वो बच्चा है वो जमीन पर भला क्या गिरेगा यानि जो संघर्ष करने का साहसी नहीं रखते वो गिरने की उनकी संभावनाएं नहीं होती और यही बात यहां पर गुप्त जी ने स्पश्च की है अगले बिंदु पर आते हैं भारत की अवनती देखकर कवी अपनी व जब वे भारत के गौरफशाली अतीत की चर्चा करते हैं तब वे समझ जाते हैं कि यदि हमें फिर से उननती की और अग्रसर होना है तो हमारी हमें सोए हुए भारतवासियों की जो सोई हुई चेतना है उसको जगाना पड़ेगा तो उसको जगाने का यहां प्रयास करते है जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि तीनों खंडों में भले ही अतीत खंड में भारत के गौरफशाली अतीत का गुणगान है लेकिन बीच पीच में हर जगे कवी का वो मनतव्य स्पष्ट हो जाता है जब भारतवासियों की सोई हुई चेतना को जगाने का प्रयातन करते दिख तो यह पंक्तियां देखिए जो इस विशय पर आज कुछ कहने चले हैं हम यहां यानि यह जो बुरी इस्थिती है जो पतन वगामी इस्थिती है उसके लिए कभी कह रहे हैं कि इस विशय पर आज हम जो कुछ इस कृति के माध्यम से कहने चले हैं क्या कुछ सजग होंगे स तो वे सखे यानि अपनी कलम को सखी के रूप में संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि है सखी है मेरी कलम क्या हमारे ये लिखने से हम जो कहने जा रहे हैं उससे जो इस कावी की पंक्तियों को सुनेंगे क्या उनमें थोड़ी जागरुपता आएगी उनकी चेतना जागरित वे लिखते हैं हम कौन थे क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी आओ विचारें आज मिलकर ये समस्याएं सभी यानि गुपत जी कहते हैं कि हमारा गौरवशाली अतीत कैसा था हमारे पूरवज कितने गौरवशाली थे और आज हम कितनी अवना तवस्था में पहुँच ग कितनाओं के समाधान तलाश नहीं करेंगे तब तक हमारी संस्कृती हमारा देश उन्नती के पत पर अग्रसर नहीं होगा आगे चले रिशिगणों से भारत की उत्पत्ति मानते हुए पूरवजों का गौरवगान करते हैं कभी वे मानते हैं कि रिशिगणों से ही हम सब की उत्पत्ति हुई है यानि हमारे पूरवज रिशी थे वे लिखते हैं वे धर्म पर करते निचावरत्रण समान शरीर थे उनसे वही गंभीर थे वरवीर थे ध्रुपदीर थे रिशी जो हमारे पूरवज जो रिशी थे उनके व्यक्तित्व का गुनगान किया जा रहा है व we इतने धर्मनिष्ठ थे धर्म में उनकी एतनी आस्ता थी कि वे अपने शरीर को तिनके के समान महत्व देते थे कोई महत्व ही नहीं था तिनके के समान समझते कि उसे वे तिनके के समान मानते थे आपको याद होगा कि महर्शी दधीची ने अपनी अस्थियां देवताओं को वज्र बनाने के लिए इस दान कर दी थी सहर्ष जीते जागते अपनी चेतना के उतकर्ष का परिचे दिया था ताकि असुरों से प्रत्वी को रहित किया जा स तो उस बात को धियान में रखते हुए यहां इन पंक्तियों को समझेंगे उनसे वही गंभीर थे और वे उनका जो स्वभाव था वो बहुत गंभीर था उनमें वीरता शौर्य और पराक्रम के उतकरिष्ट गुण विद्यमान थे द्रूब धीर थे और उनका जो धैर्य थ पिर से ही व्यक्ति के जो पापकर्म थे वे नष्ट हो जाते थे%. अकि पुन्य मिलता था था था, पझस क समय कर्म को धत You. और उनके हिर्दय की जितनी भी पीडाएं थी वो सब समाप्त हो जाती थी उपदेश उनके शांतिकारक थे निवारक शोक थे और वे जब बोलते थे जो उपदेश देते थे जो बात करते थे वे मनुष्य के संतप्त हिर्दय को शांति प्रदान करते थे और उसके निवारक शोक के यानि उसके दुख का निवारण करते थे। सब लोक उनका भक्त था और यही कारण है कि उनके इन्ही दिव्य व्यक्तितु के गुणों के कारण सारे लोग, सारा समाज, सारा भारतवर्ष उनकी आराधना करता था, उनके प्रतिश्रद्धा का भाव रखता था, क्यू वे थे हितेशी लोक के, क्योंकि वे अपने स्वार्थ के लिप्त नहीं रहते थे, बलकि अपने स्वार्थ की सीमाओं से बाहर निकल कर लोक के कल्यान के विशय में सोचते थे, आगे चलें, अगला बिंदु है भारत वासियों के आध्यात्मिक द्रश्टिकोन का वर्णन, हम बाहिय उन्नती पर कभी मरते न थे संसार में, बस मगन थे अंतर जगत के अमरित पारावार में, जड़से हमें क्या जब के हम थे नित्य चेतन से मिले, हैं दीप उनके निकट क्या जो पद्म दिनकर से खिलें, यहाँ पर इन पंक्तियों में कभी कह रहे हैं कि भारत वासि भातिक सुक्सो विधाओं की तरक्की करने की ओर वे सोचते नहीं थे और कभी उसके लिए मर मिटने के लिए तैयार नहीं होते थे, यानि भातिक उन्नती की तरफ उनका ध्यानी नहीं था, बस मगन थे अंतर जगत के अमरित पारावार में, पारावार का अर्थ होता है वे केवल अपने हरदय में पी चेतना की उन्नती के लिए उसके आनंद में ही डूबे रहते थे क्यूंकि वे भातिक जगत से अपनी चेतना को उपर उठा चुके थे जड़ से हमें क्या जब के हम थे निध्य चेतन से मिले जड यानि जितनी भी भौतिक वस्तुय हैं उनसे उनका कोई सरोकार नहीं था उनको प्राप्त करने की उनमें कोई आकांग्शा नहीं थी और वे नित्य अपने चेतना को ईश्वर की ब्रह्म की चेतना में लीन करते आनंद की प्राप्ति करते रहते थे हैं दीपून के निकट क्या जो पद्म दिनकर से खिले फिर उधारन अलंकार और प्रश्न अलंकार एक साथ हो गए हैं कवी कहते हैं कि जो पद्म यानि कमल सूर्य के प्रकाश दिनकर यानि सूर्य सूर्य के प्रकाश से खिलता है बड़ा उसके लिए दीपक के प्रकाश की क् इस बात को ध्यान में रखेंगे यानि जिसने ब्रह्मा नंद का आनंद भोग लिया है उसके लिए सांसारिक वस्वों से प्राप्त आनंद आकिर क्या महतु रखता है अगला बिंदु है पश्चिम की प्रगती का पूर्व गुरु भारतवर्श है मैंतली शन गुप्त कहते ह कि पश्चिमी देश जो आज ग्यान विज्ञान के क्षेत्र में तरक्की कर रहे हैं उनका भी गुरु भारतवर्श ही रहा है और यूनान के ग्यान एवं चिंतन के मूल में भी वही भाव है कि यूनान के विद्वानों ने हिंदुत्व का शिश्यत्व ग्रहन किया हख रश्नी तेज किसका ज्यान गा है ह। आज पस्धिम में प्रभाज़ो पूर्व से ही गई कि पूर्व के देशों से ही गई है यानि पूर्व के देश कौण पूर्व के देश भारत, तो भारत से ही ये ज्ञान का जो तेज है वो पश्चिमी देशों की ओर गया है, हरते अंधेरा यदि न हम होती न खोज नहीं नहीं, और हमने ज्ञान का प्रकाश फैला कर इस संसार के अंधकार को अगर हमने दूर न किया होता, तो पश्चिमी के ख्षेत्र में इतने नए आविशकार न कर पाते, इस बात की साक्षी प्रकृती भी है, अभी तक सब कहीं होता, प्रभाकर पूर्व से ही उदित पश्चिम से नहीं, और वो कहते हैं कि पूर्व से ही ज्ञान विज्ञान का प्रसार हुआ, इस बात की साक्षी, इस बात का प्रमान स्वयम प्रकृति भी प्रस्तुत करती है क्योंकि सूर्य का उदय पूर्व दिशा से होता है पश्चिम दिशा से नहीं आगे अगले बिंदु पर आते हैं भारत की भावात्मक सामाजी केवं राजनीतिक एकता का यहां वर्णन किया गया है कभी लिखते हैं सरवत भाव मनो मालिन ये इरश यादवेश जैसी प्रवरतियां थी ही नहीं आगे चले संपूर्ण भारतवर्ष मानो एक नगरी थी बड़ी और इस प्रकार घुले मिले थे सभी भारतवाशी इस प्रकार संगठित थे कि पूरा भारत देश विशाल देश एक नगर के समान पूरों के संगठन से देश का निर्मान होता था सारी श्रंखलाएं आपस में इतनी घुली मिली थी इतनी संगठित थी कि कोई उनकी तरफ आँख उठा कर भी नहीं देख सकता था अगले बिंदू पर आते हैं भारत की विद्या बुद्धी का वर्णन करते हैं कवी कि हमा न क्षत्र विद्या हैं नक्षत्र विद्या है युद्ध की कला जानते थे भूत विद्या अभिग्य थे और किस प्रकार तंत्र मंत्र करने चाहिए उसकी विद्या से हम परिचित थे निधि नीति विद्या, नीति शास्र में प्रबल थे, धन और संपन्नता कैसे प्राप्त की जाए, उसमें हम पारंगत थे, राशियों के द्वारा कैसे ज्यान प्राप्त किया जाए, कैसे व्यक्ति के भविशे के विशे में जाना जाए, वो भी हम जानते थे, हम पूर्वज थे याओं में हमारे पूर्वज पारंगत थे, आये नहीं थे स्वपन में वह जो किसी के ध्यान में कभी लिखते हैं, जिन प्रशनों की कल्पना नहीं की थी, विश्व में किसी ने, हमारे पूर्वजों उस हमारे इस देश हिंदुस्तान में उन प्रश्णों के सबसे पहले समाधान प्रस्तुत कर दिये थे अगले बिंदु पर आते हैं भारतिय साहिते के अंग के रूप में यानि सतीत खंड में ही वे वेदों की बात करते हैं भारतिय साहिते के विविद अंगों पर चर्चा कर वेद, उपनिशद, सूत्र ग्रंथ, दर्शन ग्रंथ, गीता, धर्मशास्र, नीतिशास्र, जियोतिश, गणित, भाशा, व्याकरण, वैद्य ग्रंथ, वैद्य ग्रंथ यानि चिकित्सा संबंदी ग्रंथ, काव्य और इतिहास ग्रंथों का वर्णन वे करते हैं। और इस वर्णन के माध्यम से वे क्या बताना चाह रहे हैं कि हम जोतिश विद्या ज्ञान विज्ञान में ही नहीं बलकि धर्म में भी बहुत बढ़े चड़े थे, दर्शन में भी बहुत बढ़े चड़े थे और सांसारिक ज्ञान में भी हम आगे बहुत बढ़े चड़े थ चित्र कला के विकास को देखा, मूर्ती कला का वर्णन किया, संगीत कला, अभिने कला, इन सब का वर्णन हमारे पूर्व काली नितिहास में ग्रंथों में मिलता है। राजाओं के शौरे और पराक्रम की चर्चा हमें मिलती है। फिर यवनों का यूग आया, फिर मुसल्मानों का यूग आया, यहाँ पर यवन जो शब्द है दोस्तों वो मुहमद गौरी के आक्रुमन से संबंदित है, इस बात को हम आगे देख लेंगे। तो इसको आपको ध्यान में रखना है कि क्रम शह इन योगों से होकर कैसे भारतिय संस्क्रिती, हमारा देश, हमारा समाज, हमारा धर्म, हमारा दर्शन, पतन की और अग्रसर हुआ। यहां पर किया गया है, वे लिखते हैं क्या थे यवन पाते न प्रश्रय यदि अधम जैचंद से, कि यवन यानि मुहमद गौरी हमारे सामने कुछ भी नहीं था, यदि उसे जैचंद नामक विश्वास घाती शासक का आश्रे न मिला होता, सहारा न मिला होता, तो क्या मज जाल थी कि ये यवन प्रत्वीराज चोहान को जो पराक्रमी थे, शौर्यवान थे, उनको पराजित करने में सफल होते, ऐसा संभवी नहीं था, यही कारण है कि इन्होंने यवनोंने चल का सहारा लेकर प्रत्वीराज चोहान को पराजित किया, हादेश का दीपक बुझा बीशन अंधिरा चा गया, और कभी लिखते हैं कि जैसे ही प्रत्वीराज जैसे पराक्रमी शासक परास्त हुए, वैसे ही इस देश में दीपक बुझ गया, कौन सा दीपक, स्वतंत्रता का दीपक, स्वतंत्रता का दीपक बुझ गया, और सरवत्र पराधिनता का अंधकार चागया निज कर्म के फल भोग का वहकाल आगे आगया और कोई ऐसा कर्म था जिसको भोगने के लिए हमारे देश के जीवन में वो भीशन अंधकार का समय आया जो हम कभी फूले फले थे राम राज्य वसंत में हादेखनी हमको पड़ी औरंग जीवी अंत में और कभी कहते है कि हमारा जो देश राम के आनंदपूर्ण शासनकाल में पुश्पित और पल्लवित हो रहा था उन्नती के शिखर पर बढ़ रहा था हमको औरंग जेब के शासनकाल तक आते आते यानि मुगलों के पतन के समय तक आते आते बहुत ही भीशन अवनती की इस्थिती देखनी प पड़ी कड़वे घूट पीने पड़े आगे चलें है कर्म का ही दोश अथ्वा सब समय की बात है और कभी तसल्ली देते हैं तरह से मन को कि ये संभवत है कर्म का ही दोश है क्योंकि समय कभी किसी का एकसा नहीं रहता ये सब समय की बात है होता कभी दिन होता कभी दिन है कभी अंधेरी रात में चांद्री होती है, तो कभी अमावस्या की घनी काली रात भी होती है, तो समय एक सा प्रदेश के प्रती समाज के प्रती जो उत्तरदायत है उससे विमुक हैं तो उसके प्रती पस्चात आप और दुख व्यक्त करते हैं कभी वे लिखते हैं पर हाई अब भी तो नहीं निद्रा हमारी तूटती कि हम इतना कुछ सह चुके हैं लेकिन अब जब हम आधुने काल म हैं तब भी हम नींद से अपने पुरानी पीडाओं को याद कर अपनी नींद से जागते नहीं यानि अपनी चेतना को जागरित नहीं करते अपने देश के प्रती अपने करतव ये को नहीं समझते कैसी कुटेवे हैं कि जो अभी नहीं हैं चूटती कुटेवे बुरी आद कि इतना कुछ सहलेने के बावजूद शताब्दियों तक सहने के बावजूद हम नहीं जागते बेसुद अभी तक हैं नजाने कौन ऐसा रस्पिया कभी कहते हैं कभी प्रश्ण उठाते हैं कि नजाने ऐसा कौन सा मादक दुरवी पी लिया है भारतवासियों ने कि वे अभी कभी तक बेसुद ही की अवस्था में हैं यानी गैर दिम्मेदाराना स्थिती में हैं अपने देश के प्रती अपने कर्टव येकों समझते ही नहीं देखा बहुत कुछ किन्तु हमने सब बिना देखा किया ऐसा नहीं है कि हम जानते नहीं हम सब कुछ देख रहे हैं पीडी दर पीडी देख रहे हैं लेकिन फिर भी हम उस सारे बुरी स्थितियों को देख कर भी अंदेखा कर रहे हैं अपने आपको जगाने के लिए ततपर न अब दूसरे खंड पर आते हैं वर्तमान खंड है भारत की वर्तमान अवनती का वर्णन है अतीत खंड में भारत का गौरव गान है और बीच बीच में उस गौरव गान करते हुए कवी भारत की सुप्त चेतना को जगाने का प्रयत्न करते दिखाई देते हैं और वर्तमान खं वे कहते हैं शुरुआत करते हैं जिस लेखनी ने है लिखा उतकर्ष भारत का लिखने चली अब हाल वह उसके अमित अपकर्ष का कि मेरी जो ये कलम जिसकी वंदना उन्होंने मंगला चरण में की थी उसने अभी तक भारत के उतकर्ष का उन्नती के समय का यानि गौरव का गा कोकिला किसको कहा गया है लेखनी को कहा गया है कि जो मेरी लेखनी अब तक नंदन नंदन वन कौन सा है नंदन वन है स्वर्ग का सबसे सुंदर उपवन माना जाता है कि नंदन वन में यानि नंदन वन का प्रतिकार्थ क्या हुआ भारत के गौरवशाली अतीत के वन में प् अब वही मेरी लेखनी दावागनी यानि वन में लगने वाली आग, वन में लगने वाली जो आग है उससे जलते हुए वन में अब अपनी वेदना को अभिव्यक्त करने चली है, अर्थात व्यंजित भाव क्या है? व्यंजित भाव है, कि अब वही लेखनी जो अब तक गौरवगान कर रही थी, अब भारत की पतनोन मुख स्थिती का, पतित स्थिती का चित्रण करने जा रही है, भारत भारती के वर्तमान खंड की पहली पंक्ती है, जिस लेख नीनने है, लिखा उतकर्ष भारत वर्ष का, जो अभी हमने पिछले बिंदू में पढ़ी, वर्तमान खंड क्रमश है, 28 चीरशकों में विभगता है, अतीत खंड 33 चीरशकों में विभगता है, और वर्तमान खंड की अंतिम पंक्ती है, मनुजत्व दो हमको दयामय दुख दूरबलता हरो, यानि कभी मंगल कामना करते ह हैं कि हमको मानविय गुणों से संपन करो, मनुजत्व दो, मानविय गुणों से संपन करो, हे प्रभु हम पर दया करो, हमारी जितनी भी दूरबलताएं हैं उन्हें दूर करो, ताकि हम सबल होकर आत्म विश्वास से भरपूर होकर के अपने देश की उन्नती का मार्ग प् अब देखिए किस तरीके से कभी दुख व्यक्त करते हैं। वे अद्रे अद्रे यानि पर्वत। विभिन रहस्यात्मक बिंदूओं पर चर्चा करते थे, विचार विमर्ष करते थे, चिंतन करते थे, अब उन बैठक के स्थानों पर, उन आध्यात्मिक चिंतन के केंद्रों पर हमें क्या दिखाई देते हैं। जंगली व्रिक्ष दिखाई देते हैं, यानि सब कुछ उजर चुका है, वे जार मर्मर में इस पवन में भर रहे ये शब्द हैं, और जब हवा चलती है, और वे जंगली व्रिक्षों के बीच से हवा गुजरती हैं, और उनके पत्ते आपस में टकरा कर मर्मर की ध्वनी कर करते हैं, तो ऐसा लगता है, मानो उन व्रिक्षों से एक आवाज आ रही है, जो थे यहां उनको हुए बीते अनेको अब्द हैं, कि जो यहां पर थे, अब उनको बीते हुए अनेको अब्द यानि वर्ष बीत चुके हैं, बिटिश कालीन भारत में व्याप्त दारिद्र औ और अकाल से पीडित हो गया, कभी लिखते हैं, दुर्भिक्ष मानो देह धर के घूमता सब और है, कि इतनी दरिद्रता व्याप्त हो गई है, इतने अकाल पढ़ रहे हैं यहां भारत भूमी पर, कि ऐसा लगता है कि मानो दुर्भिक्ष यानि अकाल स्वेम शरीर धारण कर चारों और घूम रहा हो, हाँ, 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 अन, अन का रव गूंजता गनगोर है, और चारों और अन, यानि खाना, भोजन, भोजन की ध्वनी सुनाई देती है, यानि अकाल के फलसरूप, जो भुकमरी की स्थिति है, उसका तांड़म रित्य चारों और दिखाई द उतने मनुष्य हमारे यहां दस साल में दुरभिक्ष से भूखे मर चुके हैं, यानि ये हमारे देश की दुरवस्था का बिल्कुल नंगा चित्र यहां पर कभी ने प्रस्तुत किया है, अगला बिंदू, भूख से पीडित भारतवासियों की दुरदशा का चित्रन करते ह अब भूख से पीडित भारतवासियों की आकरती कैसी हो गई है, कभी लिखते हैं वह पेट उनका पीठ से मिलकर हुआ क्या एक है, कि इतने भूखे हैं कि उनके पेट और पीठ एक हो गए हैं, उनमें अंतर करपाना ही मुश्किल है, मानो निकलने को परसपर हड़ियों में टेख हैं और उनके पेट की जो हड़ियां हैं, वो इतनी अधिक बाहर की और निकली हुई दिखाई देती हैं कि ऐसा लगता है, मानो हड़ियों में आपस में टेख यानि होड लगी हुई है कि मैं ज्यादा बाहर निकलूं, निकले हुए है दात बाहर और क्यूंकि मास रह ही नहीं, तो दात ही दात चहरे पर दिखाई देते हैं और नेत्र भीतर हैं धसे, और जीवन के संघर्ष से, बुकमरी से, पीडा से, यातना से, नेत्र बिलकुल अंदर की और धस चुके हैं, किन शुष्क आतों में नजाने प्राण उनके हैं, और कभी आश्चरे व्यक्त करते हैं, कि ऐसी इस्थिती में भी भारतवासी जीवित हैं, समझ में नहीं आता कि इनकी सूखी आतों में नजाने कौन से कौने में उनके प्राण अटके हुए हैं, कि ये भूखे रहकर भी जीवित हैं, अगले बिंदु पर आते हैं, अगले बिंदु में वर्तमान खंड में कवी नारी जनों की यानि इस्त्रियों की दुर्दशा का चित्र कीचते हैं लिखते हैं नारी जनों की दुर्दशा हमसे कही जाती नहीं कि ये तो भुखमरी का द्रश्य था अब इस्त्रियों की कितनी दुर्दशा है उसका वर्णन करना तो मेरे लिए बहुत मुश्किल वे लिखते हैं लज्जा बचाने को अहो जो वस्त्र भी पाती नहीं कि इतनी निर्धनता है इतनी भुक्मरी है कि जब खाने को अन नहीं है तो अपने शरीर को ढखने के लिए भी इस्त्रियों को वस्त्र प्राप्त नहीं होते जननी पड़ी है और शिश उसके हरदय पर मु रहने के कारण मृत्यू को प्राप्त हो चुके हैं जो कुलवती हैं अब विडंबना क्या है समाज की एक दृष्य तो ये है दोस्तों दूसरा दृष्य है इन पंक्तियों में कि जो संपन परिवार की स्त्रियां हैं वे भी बहुत संगर्ष के दौर से गुजर रही हैं निम् जाने चाहे किन तुझहोली टांग सकती नहीँ संतान ने आकर कहा मा रात तो होने लगी भूखे रहा जाता नहीं मा सुन जननी रोने लगी तो वैस्त्रिया, जो अच्छे परिवारों की हैं वो क्या कहने लगी है कि जब बच्चा आकर कहता है क्योंकि वे भिक्षा मांग नहीं सकती, बच्चे का पेट भरने के लिए भीक नहीं मांग सकती, तो बच्चा आकर जब ये कहता है कि रात होने लगी, मा अब भूक सही नहीं जाती, तो जननी के पास उन कुलवती स्थियों के पास अपने आसू बहाने के अलावा और कोई रास्ता होता ही नहीं क्रशकों की दुरजशा का चित्रन भी यहां किया गया है देखिए धीरे-धीरे सभी वर्गों की इस्थितियों का चित्रन कर रहे हैं कवी पानी बनाकर रक्त का क्रशी क्रशक करते हैं यहां और हमारे जो देश के किसान हैं वो अपने रक्त को पानी की तरह बहा कर यानि कठोर परिश्रम कर खेती करते हैं फिर भी अभागे भूख से दिन रात मरते हैं लेकिन विडंबना ये है कि बिटिश सरकार की शोशनवादी नीतियों के कारण वे दिन रात भूखे मरते रहते हैं सब बेचना पड़ता उन्हें निज अन्वे निरुपाय है और परिणाम क्या होता है परिणाम ये होता है कि बिटिश सरकार के दबाव में आकर उन्हें अपना जो भी अन्वे उपचाते हैं खेतों में मेहनत करके वो सारा का सारा उन्हें देना पड़ता है उनके पास कोई और रास्ता नहीं होता और इस्थिती ये होती है कि उनके स्वयम के परिवार का पेट भरने के लिए भी अन अंदनी होती नहीं जिसमें की परिवार का भरन पोशन नामुम्किन है अगले बिंदु पर आते हैं गोवध जो गाय हमारे यहां हमारी संस्कृती में हमारे धर्म में पूजनी एमानी गई है ऐसा माना जाता है कि 33 करोड देवी देवता गाय के शरीर में निवास करते हैं तो उसकी स्थिती बिटिश सरकार के शासनकाल में कैसी रही उसका भी मर्मसपर्शी चित्रन यहां है है भूमी बंध्या हो रही कि एक और तो भूमी की उरवरता को बढ़ाने के लिए सरकार कोई प्रैत्न नहीं कर रही तो बंध्या यानि बंजर हो रही है यानि खेती की उपच कम हो रही है व्रश जाती दिन दिन घट रही और बैलों की जो बंश है वो भी कम हो रहा है यानि बैलों की संख्या जो हलको जोतने में काम आया करते थे क्रशी कर्म में काम आते थे वे भी निरंतर कम हो रहे है घी दूद दुरलब हो रहा और क्यूंकि दुर्भिक् लिए घी और दूद अप्राप्य वस्तुय हो गई हैं दुरलब वस्तुय हो गई हैं बलवीर्य की जड़कट रही और जहां भोजन परियाप्त नहीं होगा घी और दूद नहीं होगे ऐसी स्थिती में शारीरिक सामर्थे भी जो क्षमता है वो भी धीरे-धीरे कम होती जाए गवश के उपकार की सब और आज पुकार है कि सब बात तो करते हैं कि गायों को बचाओ उनकी रक्षा करो तो भी यहां उसका निरंतर हो रहा संगार है लेकिन विड़मना ये है कि फिर भी गवश का वद किया जा रहा है अगले बिंदु पर आते हैं ब्रिटिश कालीन भा रही थी प्लैग जैसी बिमारियां बहुत फैली उन दिनों महामारी बहुत फैली उसका भी चित्र यहां पर कभी प्रस्तुत करते हैं वे कहते हैं बेमौत अपने आप यों ही हम आगे मर रहे हैं कि एक और तो हम बिना वजय मर रहे हैं क्योंकि दुर्भिक्ष के कारण चट पटाता देश है और इस प्रकार हमारा जो गौरवशाली अतीच से युक्त भारत देश है वो चिन भिन होकर के चट पटा रहा है अदमरासा होकर चट पटा रहा है क्योंकि यहां के नागरिकों के जीवन में संखर्ष खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे पीडाएं ए अगले बिंदु पर आते हैं अब व्यापार की दुरावस्था का चित्रन भी करते हैं अपने काव्य में जो वस्तु देखो made in England इटली जर्मनी देखिए जो कुछ ब्रिटिश काल में हो रहा था आपने सुना होगा कि धनका निश्कासन ब्रिटिश काल की एक सबसे महतुपूर्ण आर्थिक नीती थी कि वे भारत से कच्चे माल के रूप में और तैयार माल को बेचने के रूप में और राजस्व के रूप में और नजाने कितने अलग-अलग रूपों में यहां से धन का निश्कासन कर जाते थे और अपने इं एक हो made in England इतनी जर्बली के बाजार में जो भी वस्तु यहां से गायब हो गई क्यों क्योंकि कच्चा माल देशी उत्टीर उद्द्योगों के लिए बचता ही नहीं है सारा माल यूरोप के देशों में चला जाता है तो जो भी वस्तु बाजार में है वह या तो England की बनी है जर्मनी, जापान, फ्रांस, अमेरिका या अन्य देशों की बनी हुई है होकर सजीव मनुष्य हम निर्जीव से हैं हो रहे हाला कि हम सभी सजीव हैं हमें भी सामर्थ है हमारे पास क्षमता है लेकिन हम क्योंकि अपने दाइतु के प्रती सजग नहीं है इसलिए हम निर्ज योग दंदों को बढ़ावा दे रहे हैं तो एक तरह से हम क्या कर रहे हैं अपने घर में ही आग लगा कर निश्चिन्तता से सो रहे हैं हम दूसरों को 500 की बेचते हैं जब रूई देखे बहुत ही बारीकी से कभी यहां लिख रहे हैं कभी कहते हैं कि जब हमारे देश का कि 500 रुपे की रुई बेचता है विदेशी को सानन्द कहते हैं कि हमको आए क्या अच्छी हुई कि अपकी बार तो हमारी फसल बहुत अच्छी हुई बहुत आमंदनी हुई हमने रुई बेच कर 500 रुपे कमाए क्योंकि उस समय 500 रुपे की कीमत बहुत हुआ करती थी दोस्तों पर दूसरे कहते हैं के ठैरो वस्तर जब हम लाएंगे, लेकिन जो विदेशी, जो रुए खरीदने वाले हैं ? वे क्या कहते हैं ? कि जब हम इस रुए का बना हुआ वस्तर लाएंगे, तो ये पांच सो हमने तुम्हे दिये हैं, फिर हम क्या करेंगे ? तब और 4500 लेकर तुम ही से जाएंगे तब हम इन 500 जो दिये हैं उनके बदले 4000 और यानि टोटल 4500 कुल 4500 रुपे तुम ही से लेंगे तो यही ब्रिटिश सरकार की शोषण की नीती थी धनके निशकासन की नीती थी जिसका वर्णन यहाँ पर सांकेतिक रूप में मैथली शन समाज में हर तरह के हर वर्ण के लोग होते हैं और जो संपन वर्ण होता है उसके पास यह सामर्थ्य होती है कि वो देश के पुनर निर्मान की तरफ ध्यान दे समाज की उन्नती की तरफ ध्यान दे यदि कोई विगटन कारी तत्व हमारे देश में हमारी राजनीती में हमार धर्म में पनप रहे हैं तो उनको रोकने का प्रयास करें लेकिन हमारा जो उस समय का रईसों का समू था वो इस बात से बिलकुल बेखबर केवल भोग विलास में लिप्त था तो उसी पर कुठारागात करते हैं कवी इन पंक्तियों में है दीन पर क्या देश की ऐसी अवस्थ कर सकें आगे वे कहते हैं कि हमारे यहां ऐसे भी समपनवर्ग के लोग हैं जो कल कारखाने खोलने की क्षमता रखते हैं पर कौन जगडे में पड़े हमको भला है क्या कमी लेकिन वे जो समपनवर्ग के लोग हैं वे इस बात की तरफ ध्यान ही नहीं देते क्योंकि उनका उ में दूसरों के जीवन से क्या? यानि उनकी दरिष्टी आत्म केंद्रित और स्वार्थी हो गई है. और यही कारण है कि हमारा देश निरंतर अवनती के मारकी और अग्रसर हो रहा है. तुम मर रहे हो तो मरो! अगे पिर आगे कहते हैं कि यानि जो आम जन मर रहे हैं, तुम मर रहे हो तो मरो, तुम से हमें क्या काम है, हमको किसी की क्या पड़ी है, नाम है, धन धाम है, तो उन देशी रईसों पर भारतिय रईसों पर कुठारा गात करते हैं, कभी कहते हैं, कि वे सोचते हैं कि हमारे पास धन है, हमारे पास उंचे कार्मच रहा हो लेकिन हम अपने सुख और साधन में ही डूबे रहेंगे तुम कौन हो जिसके लिए हमको यहां अवकाश हो यानि जो आम आदमी मर रहा है भूका उसके लिए कभी कहते हैं कि वे जो संपनवर्ग के लोग हैं वे सोचते हैं कि तुम आखिर हमारे कौन हो तुम अपने जीवन में तो सुख भोग ही रहे हैं हमें भला किसी से क्या फर्क पड़ता है देशी नरेशों को जरा यह तो रईसों की बात थी अब देशी नरेश कैसे हैं देशी नरेशों को जरा भी ध्यान होता देश का होते न विशयाधीन यदि वे त्याग कर उद्देश्य का तो दूसरा ही द्रश्य होता आज भारत वर्ष का दिन देखना पड़ता हमें क्यों आज है अपकर्ष का कभी कहते हैं कि यदि देशी नरेश भी अपने दाइत्व के प्रती सजग होते तो संभरत है भारत की ऐसी इस्थिती नहीं होती लेकिन विवश्ता क्या है विडंब स्थिती के लिए भारत वासियों की सुप्त चेतना क्या-क्या कारण बताए है अवनती के सुप्त चेतना असिक्षा श्रंगारिक एवं रुची विगातक यंत्रों का स्रजन यानि आदर्श वादी जीवन मूलियों की स्थापना वाले ग्रंथ नहीं लिखे जा रहे हैं व विदेशी वस्र पहनने वाले जो उपदेशक हैं उन पर भी कुठारा गात करते हैं कभी वे कहते हैं कि है वेश तक उनका विदेशी और यह उपदेश है कि जो स्वदेशी का प्रचार कर रहे हैं वे स्वयम विदेशी वस्र पहन कर आते हैं और उपदेश क्या देते हैं त्यागो विदेशी वस्तुएं पहला यही उद्देश है लोपीट दो सब तालियां उपदेश है कैसा खरा उपदेशकों पर आप अपनी ओर तो देखो जरा तो कवी उन पर उठारागात करती हुए कहते हैं कि विदेशी वस्तुओं की होली जलाने के लिए प्रेरित करने दोस्तों पर प्राण के बदले गले में आज धारम एकता रही आज प्राणक पहले चेतना में धर्म बसता था, लेकिन अब गले में आ गया है, यानि केवल वानी में सीमित रह गया है, हम बातें धर्म की करते हैं, लेकिन भीतर से धर्म को स्वीकार नहीं करते हैं, हम आड लेकर धर्म की अब लीन है विद्रोह में, मत ही हमारा धर्म है, हम पढ़ रहे हैं मोह में और हम धर्म को भी अपनी स्वार्थ पूर्थी का साधन बनाते जा रहे हैं। पढ़ रहे हैं कि अपने पास रहने वाले पशुपक्षिट का साधन बना डाला। कि भी देहवाल करता है लेकिन फिर भी हमने एक स्वतंत्र व्यक्तित्र रखने वाली इस्त्री के महत्व को नहीं समझा। समाज में व्याप्त बुराईयों और अंधविश्वासों पर प्रहार किया गया है और वर्तमान खंड की अंतिम पंक्ति है। जत्व दो हमको दयामे दुख दुरबलता हरो यानि कभी कामना करते हैं मंगल कामना करते हैं कि हम में मानविय गुणों का ही प्रभु विकास करो और हमारी सारी दुरबलताएं दूर करो। अब बात आती है तीसरे खंड की भविश्यत खंड इस खंड में वर्तमान की बात कही अतीत के गौरवशाली अतीत की बात हो चुकी वर्तमान की समस्याओं की दुरवस्था की बात हो चुकी अब कभी यहां रास्ता तलाश करने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से हम अपन भविषय को उज्वल बना सकते हैं इस खंड का मुल्सवर भारत वासियों को उद्वोधन देना है यह ध्यान रखेंगे यह खंड छै शीर्शकों में विभक्त है भविषयत खंड के बाद प्रथक एक विनय शीर्शक लिखा गया है और उसमें ईश्वर से भारत वर्ष की उ वरवशाली दर्शन था जीवन का दर्शन था अब वो यहां कहीं दिखाई नहीं देता यानि अपने पूर्वजों के आदर्शों को तु बिलकुल भूल चुकी है उद्वोधन में इर्शा द्वेश के त्याग की बात कही गई है बिखरे हुए जो प्रेम संबंध है उनक समय के साथ हर परमपरा प्रासंगिक नहीं है हमारी प्रगती की द्रिश्टी से तो ऐसी स्थिती में हमें केवल उन्हीं प्रमपराओं को स्वीकार करना है जो हमारी प्रगती में बाधक न बने यानि हर प्रमपरा को स्वीकार करने से पहले उसकी तर्क की कसोटी पर कसना है कि उसका हमारे जीवन में, हमारी आज की प्रगती में महत्व है या नहीं है अपने व्यक्तितु में सकारात्मक परिवर्दन, समय जैसे जैसे बढ़ रहा है उसके अनुसार व्यक्तितु में परिवर्दन करने हैं और समय के साथ कदम से कदम मिलनाने का कवी ने संदेश दिया है प्रगती और उन्नती में बाधक परंपराओं के त्याग की बात की है जिस प्रकार हंस दूध में ले हुए जल में से दूध अलग कर देता है पानी अलग कर देता है उसी तरह से व्यर्थ की परंपराओं का हमे ने यहां आवहन किया है, समाज के सभी वर्ग जो अपने अपने गौरव शाली दाइत्वों को भूल चुके हैं, उनको फिर से अपने दाइत्वों को याद करने की बात कवी करते हैं, ब्रहमन ख्षत्रिय वैश्य शूद्र आदी अपने प्राचीन गौरव को फिर से पूछा जाता है, केवल मनोरंजन कवी का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए, इन पंक्तियों का आधार है कि साहित्य स्रजन मनोरंजन के उदेश से नहीं किया जाना चाहिए, बलकि जीवन का निर्मान किस प्रकार हो, जीवन को सकारात्म और श्रेस्थ दिशा किस प्रकार मिले उसके रहे स्थे भी उसमें विद्यमान होने चाहिए देश में सिक्षा के विकास पर कभीने बल दिया है क्योंकि असिक्षा ही अधिकांशत है हमारी अधोगती का कारण है। सिक्षा को ही हमारी अवनती का कारण मानते हैं, मैसलिशन गुप्त वे लिखते हैं, सबसे प्रथम कर्तव हैं सिक्षा बढ़ाना देश में, सिक्षा बिना ही पड़ रहे हैं, आज हम सब क्लेश में, सिक्षा बिना कोई कभी बनता नहीं सत्पात्र है, सिक्षा बिना कल्यान क आशा दुराशा मात्र है यदि हम सिक्षा प्राप्त नहीं करेंगे और सोचेंगे कि हमारा भला हो जाए हम उन्नति कर लें तो वो हमारी आशा कभी पूरी नहीं होगी हमेशा वो निराशा के रूप में ही सामने आएगी सतकर्मी देशी नरेश उस समय हुए समात सुधारक ज जह हुए उन सभी का गुणगान यहांपर कभी ने किया है घोर संकत में भी विश्वास बनाई रखने का संदेश कभी यहां देते हैं अंत में पारस पर इक विरोध और वैमनस्य को नश्ठ कर परस पर प्रेमभाव रखने और वेद वानी का प्रसार करने का संदेश घवी भविश्यत खंड में देते हैं जीवन का जो प्राप्ति का उद्देश है वो उसे बिले परस पर प्रेम भाव रख कर सदा और हमेशा मनुष्य एक दूसरे के प्रती प्रेम का भाव रखे निज यग्य भाग समानता से देव लेते हैं यथा जिस प्रकार देवता जब हम यग्य करते हैं तो हर देवता अप प्रत्येक मनुष्य हमारे देश में अपने अपने हिस्से का दायत वुले अपने अपने हिस्से का फल प्राप्त करें ऐसी मंगल कामना के साथ कभी भारत भारती क्रती का समापन करते हैं अब बात आती है भारत भारती पर आधारित महतुपून प्रशनों की सबसे पहला प ताप रचनाही रामकथा के मूल में परिवर्दित होकर साकेत के नाम से प्रकाशित की गई, दूसरा उर्मिला, यशोधरा, विश्नुप्रिया, आदी इनकी अपूर्व चरित्र श्रष्टियां है, भारत भारती में आध्यंत भारत का गौरव गान वर्नित है, पंचवटी क अवनती और दुर्दशा का चित्रण भी है, भारत भारती में गौरव गान केवल और केवल अतीत खंड में मिलता है, तो आंसर होगा इसका C, अगला प्रश्न, निमनलिखित करतियों को उनके प्रकाशन वर्ष के अनुसार आरोही क्रम में व्यक्त करने वाली श्रेणी है, यूपी टीजिटी 2021 में ये प्रश्न पूचा गया, पहला है जै भारत साकेत भारत भारती यशोधरा, दूसरा है भारत भारती साकेत यशोधरा, भारत भारती यशोधरा, यशोधरा साकेत भारत भारती यशोधरा, यशोधरा साकेत भारत भारती यशोधरा, तो B आज मिलकर ये समस्याएं सभी इन पंक्तियों पर हम चर्चा कर चुके हैं किस कवी की पंक्तियां हैं डिसस्वी पीजीटी 2021 में ये प्रशन पूचा गया जाहिर सी बात है श्याम नारायन पांडे नहीं है मैतिशन गुप्त की पंक्तियां है दिनकर माखनलाल चोतुरवेदी है सबी गलत विकल्ब हैं आंसर है बी अगला प्रशन भारत भारती कावे का प्रकाशन कब हुआ हर्याना असिस्टेंट प्रॉफिसर 2017 UPHSC असिस्टेंट प्रॉफिसर 2016 में प्रशन पूचा गया 1910 1911 1912 1915 तो सी विकल्प इस प्रकाशन का सही उतर है 1912 में प्रकाशित कृत है भारत भारती तो राजस्थान कॉलिज लेक्श्रर 2014 में ये प्रश्न पूछा गया, अतीच से प्रेणा ग्रहन करना, वर्तमान को सार्थक करना, भविश्य का निर्मान करना, इन में से सभी, तो दोस्तों, अतीच से प्रेणा ग्रहन करते हैं कभी, वर्तमान की सार्थकता पर सवाल उठाते है और भविश्य के निर्मान क्या मरास्ता बताते हैं तो इसका मतलब D. विकल्पिस प्रश्न का सही उतर है ये सभी भारत-भारती की उद्देश्य के मूल में है तो आंसर होगा D. अगला प्रश्न किस कवी को राश्ट्र कवी की उपाधी मिली है D.S.P. T.G.T. 2018 में प्रश्न पूछा गया श्रीदर पाठक, बालमकुन गुप्त, सियाराम शरन गुप्त, मैथलीशन गुप्त तो D. विकल्पिस प्रश्न का सही उतर है मैथलीशन गुप्त को राश्ट्र कभी के नाम से जाना जाता है गुप्त जी वास्ताओं में सामजस्य वादी कभी है प्रतिक्रिया का प्रदर्शन करने वाले अत्वा मद में जूमने या जीमने वाले कभी नहीं मैथलीशन गुप्त पर यह मंतव यह निम्ललखित विचारकों में से किसका है KVS PGT 2018 में ये प्रशन पूछा गया रामचंद शुक्ल, रामसरूप चतुरवेदी, डॉक्टर नगेंद्र या रामधारी सिंग दिनकर तो A विकल्पिस प्रशन का सही उतर है रामचंद शुक्ल गुप्त जी के विशय में ये पंक्तियां कहीं है तो आंसर होगा हमारा A अगला प्रशन मैत्रिशन गुप्त की निमललखित रच्राओं में से कौन सी अनुदित है मौलिक नहीं KVS PGT 2018 में ये प्रशन पूछा गया पंचवटी, जैभारत, मेगनातवद और नहुष तो दोस्तो ध्यान रखना है आपको पंचवटी, जैभारत और नहुष ये तीनों उनकी मौलिक कृतिया है मेगनातवद उनकी अनुदित कृति है तो आंसर होगा इसका C अगला प्रशन भारत भारती के संबंध में कौन से कथन सही है UGC NET 2019 में ये प्रशन पूछा गया पहला विकल्प है भारत भारती की रचना मुसद से मुद्दो जजे इसलाम की प्रेड़ना से हुई यानि मुदस से हाली जिस क्रंथ का हमें ने जिक्र किया था जिसमें सबसे पहले समाज की दुरवस्था के विशह में विचार व्यक्त किया गया उसकी चर्चा यहां पर की गई है राष्ट्रिय सांस्कृतिक चेतना जगाने में ये करती विफल रही ये कथन बिल्कुल गलत है क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि राष्ट्रिय सांस्कृतिक चेतना उत्तर भारत में जगाने में भारत भारती ने अकेले ही बहुत महत्पूर्ण भूमिका निभाई, गुप्त जी भारत दर्पन के लेखक ब्रज मोहन दत्तात्रे कैफी से प्रभावित थे, ये कथन बिल्कुल सही है, क्यूंकि इन्होंने भी एक भारत दर्पन जो ग्रंथ है, वो मुशद्द से मुद्द जजे इसलाम नामक कृती से प्रेरित होकर के ही लिखा था, इसमें आध्यांत भारत की दैनिये स्थिती का वर्णन है, तो भारत भारती में प्रारंब में गौरवगान है, बीच में दैनिये स्थिती है और उसके बाद पुनर निर्मान का संदेश है, तो ये कथन भी गलत ह तो यानि कथन सही हुआ हमारा पहला और कथन सही हुआ हमारा तीसरा, आगे चलते हैं कूट देखते हैं, पहला और तीसरा, तो यानि ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, अगला प्रश्न, विख्यात जीवन व्रत हमारा लोग ही तेकांत था, आत्मा अमरहे देह तो दोस्तो B विकल्प इस प्रश्न का सही उतर है भारत भारती की ये पंक्तियां है आंसर होगा हमारा B अगला प्रश्न करते तुलसी दास भी कैसे मानस नाद महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद उक्त पंक्तियों के रचनातार है यूपी पीजिटी 2009 में ये प् प्रसाद वेदी, अयोध्या सिंगुपाध्याय, मैथली शरन गुप्त, सियाराम शरन गुप्त दोस्तों ये पंक्तियां मैथली शरन गुप्त की हैं देखिए इस पंक्ति के अर्थ को अच्छी तरह समझ लीजिए कि तुलसी दास पर यानी महावीर यानी हनुमान जी की यदि क्रपा न होती तो वो रामचरित मानस जैसे महान ग्रंथ का की रचना ना कर पाते अब इसी का प्रकारांतर से अर्थ है कि यदि महावीर प्रसाद वेदी का मैथली शरन गुप्त को मार्ग दर्शन न मिला होता तो संभवत है वे इतना अच्छा कावेस रजन ना कर अगला प्रस्टुत है UP, TGT 2004 में यह प्रस्ट पूचा गया दैन्य भावना, राश्ट्रिय भावना, प्रेम भावना या भक्ती भावना तो दोस्तों B विकल्प इस प्रश्ट का सही उत्तर है आंसर होगा D क्योंकि राश्ट्रिय भावना की ही अभिविक्ती यहां पर की अगला प्रश्न उपरियुक्त कावे पंक्तियों के रचनाकार है ये प्रश्न पूछा गया UGC NET 2017 में दोस्तों देखें अभी हमने जब भारत-भारती के वर्णे विशह पर बात की तो हमने पढ़ा था कि कवी मैतली शरंगुप्त इस बात पर भी दुख व्यक्त करते हैं कि हमारे समाज के जो चारों वर्ण हैं कौनसे ब्रामन, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र उनका समाज की उन्नती में जो दाइत्व होना चाहिए वे उस दाइत्व से विमुक हो गए हैं तो यहां पर वही पंक्तिया है कि क्षत्रियों को उनके पराक्रम और शौरे की याद दिलाई जा रही है वैश्यों को व्यापार के समबंदित आर्थ देश की आर्थिक उन्नती के प्रती उनका जो दाइत्व है वो याद दिलाया जा रहा है तो वह कहरा है क्षत्रिय उठो अब तो को यश्की कि तुम्हें जो बुरा यश्च प्राप्त हुआ है जो अब कीर्थी प्राप्त हुई है उसको मिटाकर अपने शौरे और पराक्रम को फिर से आगे बढ़ाओ निजदेश को जीवन सहीत और अपने देश के लिए अपना तन, मन और धन सब कुछ अर्पित कर दो वैश्यों सुनो व्यापार सारा की वैश्यों से कहते हैं कवी कि सारा देश का जो व्यापार है वो बिल्कुल समाप्त हो चुका है सारे विदेशी जो है वो धन और संपत्ती को हर कर खरन करके यहां से ले जा रहे हैं और यही कारण है कि समाज में देश में सरवत्र तराही तराही मची हुई है तो तुम अब व्यापार की बागडोर को अपने हाथों में लो और देश की आर्थिक उन्नती के पुनर निर्मा B पृती से संबंधित है तो आंसर होगा हमारा B अगला प्रशन पर हाई इस उद्ध्यान का कुछ दूसरा ही हाल ए पंक्ति में उद्ध्यान का किसका संकेतक है विश्व भारत, वैदिक संस्कृति या हिंदू धर्म तो दोस्तों इस पंक्ति में भारत की और संकेत braces किया ग वो गौरवशाली नहीं है, अब इसका दूसरा ही हाल हो चुका है, तो इसका उत्तर होगा B है, अगला प्रश्न, भारत भारती में कवी गुप्त ने भारतवासियों का उत्भाव किस से माना है, रिशी गणों से, ईश्वर से, मनु से या प्रकृती से, तो हम पढ़ चुके ह पंक्ती में रेखांकित पद में कौन सा अलंकार है, सो सद्भाव सर्शिज में एक तो अनुप्रास अलंकार है, लेकिन विकल्प में अनुप्रास है ही नहीं, सद्भाव रूपी सर्शिज, तो यहां रूपक अलंकार है दोस्तों, उपमा, उधारन, उत्प्रेक्षा, यह पंक्तियों के विशय में असंगत कथन है, पंक्तियों को समझ लेते हैं, पूरवजों की बात की जा रही है, पूरवजों के लिए कवी कह रहे हैं, कि हमारे जो पूरवज थे, जो रिशी थे, वे सारे सांसारेक मोहों के बंधन से मुक्त थे, अपने आप में स्वतंत्र थे, पर विराजमान रहती थी इन पंक्तियों के विशय में असंगत कतन है ये पंक्तियां गुप्त जी के जैदरत्वत्त क्रती से ली गई है इन पंक्तियों में भारतवासियों के पूर्वजों का गुंगान है, इन पंक्तियों में अनुप्रास अलंकार की सुन्धर योजना है, भाषा में सामासिकता है। आगे चले, हम बाहिय उन्नती पर कभी मरते न थे संसार में, बस मगन थे अंतर जगत के अमरित पारावार में, पंक्ती में बाहिय उन्नती का क्या अर्थ है, बहुतिक उन्नती, प्रकृति प्रेम, आदर्श्वादी जीवन या धार्मेक विकास, इस पर हम चर्चा कर चुके अगला प्रश्ण, चारों दिशाओं के हमारे वे जैद्वज चार है, पंक्ती में जैद्वज किसे कहा गया है, चार रित्मों को, चार वेदों को, चार आश्रमों को या चार पूरुशार्थों को, तो B विकल्प इस प्रश्ण का सही उतर है, रिगवेद, यजुरवेद सामवेद और अथरवेद इन तीनों वेदों को, कवी ने जैद्वज चार कहकर के संबोधित किया है, तो आंसर होगा हमारा B, अगला प्रश्ण, भारत भारती में कविगुप्त ने ब्रामी, स्वरूपा, जन्मदात्री, ज्यान गौरव, शालिनी, लक्ष्मी, रूपिनी धन, धाने, पूर्णा, पालिनी, विशेशन किस के लिए नियुक्त किये हैं, जन्नी, भारतीय संस्कृती, भारत भूमी या मादुरगा, तो दोस्तों C विकल्प इस प्रश्ण का सही उतर है, भारत भूमी के लिए इस सारे विशेशन कविगुप्त ने प्रियुक्त किये हैं, तो आंसर होगा हमारा C, अगला प्रश्ण, क्या थे तथा क्या हुए हम जानता बस काल है, भगवान जाने काल की कैसी निराली चाल है, पंक्तियां भारत भारती के किस खंड से लिए गई है, अतीत खंड, वर्तमान खंड, भविशत खंड या विने खंड, तो दोस्तो A विकल्प इस प्रश्ण का सही उत्तर है, अतीत खंड की पंक्तियां है ये, तो आंसर होगा हमारा A, अगला प्रश्ण, हा अर्थ तेरे अर्थ हम करते अनेक अनर्थ है, पंक्ति में अर्थ शब्द का करमशे अर्थ है, लिए धन, धन, लिए शब्दार्थ, लिए लिए इस पंक्ति को समझ लेते हैं, कभी कहते हैं, दुख व्यक्त कर रहे हैं, दुख सूचक शब्द है, हा अर्थ, अर्थ यानि धन, हम तेरे तुझे प्राप्त करने के लिए, तेरे अर्थ यानि तेरे लिए, हम अनेक अनर्थ यानि गलत कार्य भी करते हैं, तो यमक अलंकार का बहुत सुन्दर उधारण है यह पंक्ती यहाँ पर सभंग और अभंग पद यमक दोनों है अर्थ अर्थ यमक अलंकार हो गया अभंग पद यमक है और यहाँ सभंग पद यमक है अर्थ और अनर्थ में इस बात को ध्यान में रखेंगे तो अर्थ का क्रमशे अर्थ हुआ ध हमें सनमार्ट पर चलाओ, हमें कर्मशील बनाओ, हमें मानविय गुंदो, हमारी खशीर्टा एवं पीड़ा का हरण करो, हमारे देश का विकास करो, तो C विकल्प इस प्रश्न का सही उतर है, मनुजत्व का अर्थ है, मानविय गुंदो, दुख दुरबलता हरो, यानि खशी में संस्कृति को भूल चुकी है, वह आलसी एवं निश्क्रिय हो गई है, तो दोस्तो, B विकल्प इस प्रश्न का सही उतर है, क्योंकि अपने पूर्वजों के आदर्श हो चुकी है, इसलिए हिंदु जाती को हत भाग्य कहा है, मेथली शर्म गुप्तने, तो आंसर होगा हमारा B, कवी गुप्तने भारत भारती में देश की प्रगती के लिए क्या आवश्यक माना है, साम्प्रदाइक सद्भाव, एकता, नीर्कशीर विवेक या सिक्षा, तो दोस्तों इस बात को ध्यान में रखना है आपको, कि साम्प्रदाइक सद्भाव, एकता, नीर्कशीर विवेक इन तीनों की बात कवी ने की जरूर है लेकिन सबसे अधिक आवश्यक उन्होंने माना है शिक्षा को क्योंकि जब तक सिक्षा नहीं है इनका विकास संभव ही नहीं है तो इस प्रश्ण का सही उत्तर होगा दी तो दोस्तों ये हुआ हमारा आज का सत्र उमीद करती हूँ कि सत्र रोचक प्रेरक और राश्ट्रिय भावनाओं को उत्पन करने वाला होगा और आपकी परिक्षा की दृश्टी से भी निसंदे है बहुती भैत्पूर्ण और उप्योगी होगा अगले सत्र के इंतजार में रहिए तब तक नमस्कार